हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं जिस पे हमें रेगुलर बेसिस पे क्वेरीज आ रहे थे कि सर हमें ऑप्शंस में कब बाइंग करना, कब सेलिंग करना है और कब नहीं करना, इसको लेके डाउट है, इसको लेके कंफ्यूजन है, इस कंफ्यूजन को दूर कीजिए। तो उसी टॉपिक के ऊपर यहाँ पे हम वीडियो बनाने जा रहे हैं कि आपको इंट्राडे ऑप्शंस में, यानी यहाँ पे हम स्पेशली इंट्राडे ट्रेडिंग के ऊपर बात करने जा रहे हैं ऑप्शंस में कि कब आपको बाई करना और कब आपको SELL करना है और कहाँ पे आपको बाइंग अवॉइड करना और कहाँ पे आपको सेलिंग अवॉइड करना है। यानी यहाँ पे हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप ट्रेड इनिशिएट करके प्रॉफिट बना सकते हैं और एट द सेम टाइम कब आप ट्रेड अवॉइड करके आप लॉसेस से बच सकते हैं। यानी यहाँ पे हम दोनों तरह से प्रॉफिट बनाएंगे, ट्रेड लेके और ट्रेड अवॉइड करके भी। चलिए इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम डिटेल से स्टडी करते हैं और सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका HDFC bank का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे हम आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। इंट्राडे ट्रेडिंग करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे हमने HDFC bank के स्टॉक्स को क्यों सिलेक्ट किया वो आपको समझने की ज़रूरत है और ये चीज़ आपको मैनुअली करना होगा और ये मैनुअली कैसे करना वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको OI buildup पे आना पड़ेगा और ये आपको OI buildup कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे आप इसका फ्री में एक्सेस ले सकते हैं, ये सब मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमने HDFC bank के नवंबर फ्यूचर के चार्ट को ओपन कर लिया। जब आप फ्यूचर के चार्ट को ओपन करेंगे, फ्यूचर डेटा ओपन करेंगे, तभी आपको ये OI buildup दिखेगा जो कि आपको लाइव मार्केट में अपडेट होता रहता है। तो हमने क्या देखा, 9:16 से लेकर 9:13 यानी पहला 15 मिनट में यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिला। शॉर्ट बिल्डअप का मतलब क्या है कि मार्केट में जो एंट्री हुआ है वो सेलर्स का मार्केट में काफ़ी हद तक हमें एंट्री हुआ, ये शॉर्ट बिल्डअप हमें बता रहा है। तो चलिए चार्ट पे देखते हैं कि मार्केट में जब सेलर्स का एंट्री हुआ तो चार्ट कैसा रिएक्ट किया। अगर हम फर्स्ट 15 मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट देखें तो मार्केट आपका नीचे आया, लेकिन एक पार्टिकुलर रेंज के बाद आपका नीचे नहीं आया है और मार्केट में यहाँ पे सेलर्स अवेलेबल हैं, लेकिन मार्केट आपका नीचे जाने का नाम नहीं ले रहा। मतलब क्या है कि काफ़ी हद तक यहाँ पे बायर्स भी हमें एक्टिव दिख रहे हैं और ये हमें क्या दिखा रहा है, ये हमें दिखा रहा है कि यहाँ पे आपका एक्युमुलेशन जोन है। मतलब धीरे-धीरे लोग यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, मार्केट में लोग एंट्री कर रहे हैं और कभी भी यहाँ पे हमें मेजर ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो एक्युमुलेशन जोन यहाँ पे हमने आइडेंटिफाई किया। किस बेसिस पे आइडेंटिफाई किया, सबसे पहले आप फिल्टर या स्कैनर लगा के आप फाइंड कर सकते हैं कि कौन-कौन से स्टॉक्स में लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है और कौन-कौन से स्टॉक्स में शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है। अब अगर आपका शॉर्ट बिल्डअप हो रहा तो प्राइस आपका नीचे नहीं जाना चाहिए और अगर आपका लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है तो प्राइस ऊपर नहीं जाना चाहिए। यानी अगर मार्केट में सेलर्स एंट्री करें तो प्राइस नीचे नहीं जाना चाहिए और बायर्स एंट्री करें तो प्राइस ऊपर नहीं जाना चाहिए, यानी जो नेचुरल बिहेवियर है उससे अलग होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा एक्युमुलेशन जोन हुआ, तो इस तरीके से हमने इसको आइडेंटिफाई किया। अब यहाँ पे हमें क्या करना, इस एक्युमुलेशन जोन में जो भी हाईएस्ट पॉइंट है उसको मार्क कर लेंगे। ये हमारा हाईएस्ट पॉइंट हुआ और ये हमारा लोएस्ट पॉइंट हुआ। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट का। अगर नीचे में ब्रेकडाउन देता है, इसको ब्रेक करके नीचे आता है, तो सिंपली हम यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो हम सोच रहे हैं वैसा कुछ यहाँ पे नहीं हो रहा है, फिर हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना है। अगर यहाँ पे अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट आता, that means to really में एक्युमुलेशन जोन था, और जैसे अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट आएगा यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। अगर हम टारगेट की बात करें तो जितना एसएल है उससे दोगुना टारगेट रखेंगे, या नहीं तो प्रीवियस आप स्विंग हाई और स्विंग लो के बेसिस पे भी अपना टारगेट सेट कर सकते हैं। इस केस में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमें एंट्री लेना है, आप देख सकते हैं 1620 करीब हम एंट्री लेंगे और हमारा जो एसएल बनेगा वो आपका 1612 के करीब एसएल बनता हुआ दिखेगा। यानी यहाँ पे हम 1620 के करीब मार्केट में बाई साइड की तरफ हम क्लियर कट एंट्री लेंगे। उसके बाद 1612 के करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारा एसएल रहेगा। और यहाँ पे अगर हम टारगेट की बात करें तो टारगेट हमारा यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो हमारा टारगेट होगा वो जितना एसएल है उसका डबल, यानी 16 पॉइंट पहला होगा 16 हम 36 के लिए जा सकते हैं। फिर आप जो नियरेस्ट राउंड फिगर है 1640 और 1650, इन तीन टारगेट प्राइस के लिए हम ग्रेजुअली जा सकते हैं। इसने ऊपर आया है और 1640 के लेवल को टच किया और इससे ऊपर भी गया, यानी यहाँ पे हमें आसानी से 20 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। That means to 1.25% का रिटर्न यहाँ पे हमें आसानी से मिलता हुआ दिख गया इंट्राडे में। और अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करें तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 1600 के कॉल ऑप्शंस को हम बाइंग करना प्रेफर करेंगे इंट्राडे में। और उसके बाद यहाँ पे जो 20 पॉइंट का मोमेंटम दिखाया है, यहाँ पे अगर हम 1640 के करीब प्रॉफिट बुक करते हैं तो यहाँ पे हमें आसानी से 20 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। और इसका लॉट साइज भी ठीक ठाक है, यानी यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट आसानी से मिल सकता है। तो इस तरीके से हम फ्यूचर्स या फिर ऑप्शंस में कहीं पे भी इंट्राडे में ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले हमें वो स्टॉक्स फाइंड करना होगा जहां पे शॉर्ट बिल्डअप हो रहा हो लेकिन प्राइस आपका नीचे नहीं जा रहा हो, और ये चीज़ आपको मैनुअली फाइंड करने की जरूरत होगी, जैसा कि यहाँ पे हमने फाइंड किया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये डेटा आपको मिलेगा कहाँ से। ये जो आपका ओआई बिल्डअप का लाइव मार्केट वाला डेटा है, ये आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आसानी से अवेलेबल है, फ्री में अवेलेबल है। अगर आपका डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट धन में है तो आप इसका फ्री में एक्सेस ले सकते हैं। फ्यूचर चार्ट को ओपन करना और 15 मिनट बिल्डअप पे आना, आपको ये डेटा मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका Demat account धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना फ्री में धन में Demat account ओपन कर सकते हैं। और जैसे आपका Demat account ओपन होगा आप फ्री में इस डेटा का एक्सेस भी कर सकते हैं।
तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई आपको एक्स्ट्रा चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये डेटा कहीं बाहर से लेते हैं तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप धन में अपना फ्री में Demat account ओपन कीजिए और फ्री में इस डेटा का आप एक्सेस कर सकते हैं। इसलिए मैंने आपको तरीका बता दिया जिससे आपको ये डेटा फ्री में मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम दूसरे स्टॉक्स पे आते हैं। यहाँ पे हम आते हैं अदानी पोर्ट्स के फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे। अब हमने इस स्टॉक को सिलेक्ट क्यों किया वो भी आपको समझने की ज़रूरत है। दूसरा, हमें वैसा स्टॉक सिलेक्ट करना जहां पे क्या हो रहा, आपका लॉन्ग बिल्डअप हो रहा हो लेकिन प्राइस आपका ऊपर ना जा रहा हो। और पहला मैंने आपको बता ही दिया था कौन सा स्टॉक सिलेक्ट करना जहां पे आपका शॉर्ट बिल्डअप हो रहा हो और प्राइस आपका नीचे ना जा रहा, यानी शॉर्ट बिल्डअप के बाद प्राइस नीचे नहीं जाना चाहिए और लॉन्ग बिल्डअप के बाद प्राइस आपका ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि पहले फाइव मिनट में क्या होता हुआ दिखा। पहला फाइव टू फिफ्टीन मिनट, पहला आपका थर्टी मिनट शॉर्ट बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है तो प्राइस को नीचे नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ ही गया तो हमें इससे कोई मतलब नहीं, यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे इस STRATEGY के बेसिस पे। ट्रेड इनिशिएट करने को तो यहाँ पे भी कर सकते हैं दूसरा STRATEGY लगा के, लेकिन हम जो इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बात करें यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। उसके बाद वापस से हम यहीं पे आए और हमने क्या देखा है कि 9:46 से 10 ए एम के करीब लॉन्ग बिल्डअप है। तो यहाँ पे हमने देखा है कि 9:46 से, तो 9:46 से लॉन्ग बिल्डअप है और लॉन्ग बिल्डअप में प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, मतलब ये भी हमारे काम का चीज़ नहीं है। और हमने उसके बाद फिर से क्या देखा कि लगभग 10 ए एम से 10:15 ए एम के बीच में भी लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला, यानी back to back long buildup देखने को मिला। और उसके बाद अगर हम 10 ए एम के आसपास बात करें तो यहीं पे क्लोजिंग दिया है और उसके बाद अगला 15 मिनट प्राइस आपका एक रेंज में ही मूव करता हुआ दिख गया। यानी यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, क्लियर कट हमें लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ नहीं जा रहा है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्युमुलेशन का अपोजिट, यहाँ पे हमें डिस्ट्रीब्यूशन फेज देखने को मिल रहा है। अब डिस्ट्रीब्यूशन फेज का क्या मतलब है कि यहाँ पे बायर्स तो हैं लेकिन सेलर्स भी काफ़ी हद तक हमें एक्टिव दिख रहे हैं और सेलर्स कहीं ना कहीं मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। और यहाँ पे हमें बहुत जल्द ब्रेक डाउन देखने को मिल सकता है, यानी मार्केट में डाउनफॉल मूव देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस पार्टिकुलर जोन में हाईएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे, लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे। अब यहाँ पे हम इंतजार करेंगे प्राइस जैसे इसके लो को ब्रेक करके नीचे जाएगा, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। लेकिन अगर अपोजिट हुआ, प्राइस इसको ब्रेक करके फिर से ऊपर साइड की तरफ निकल गया, तो यहाँ पे हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे। हम एक ही कंडीशन में ट्रेड लेंगे जब प्राइस इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे आएगा।
और एक और चीज़ ध्यान रखना है कि जब प्राइस आपका इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक कर रहा हो उस टाइम पे हमें शॉर्ट बिल्डअप दिखना चाहिए। जैसे हम इस पार्टिकुलर टाइम पे देखें तो टाइम हो रहा है इलेवन फाइव के आसपास, तो यहाँ पे हम आते हैं इलेवन फाइव के आसपास। अगर हम देखें तो यहाँ पे क्लियर कट हमें क्या देखने को मिल रहा है, शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से भी हमें कंफर्मेशन लेना है और इसके बाद यहाँ पे हम डेफिनेटली सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। पहला टारगेट प्रीवियस लो रख सकते हैं, फिर आप ग्रेजुअली और नीचे टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शंस की, तो यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे 911 के नीचे सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तो यहाँ पे हम 920 के पुट ऑप्शंस को हम बाइंग करना प्रेफर करेंगे अगर हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो। और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे एक ही मोमेंटम में 900 के लेवल पे आया, यानी लगभग हमने जहाँ पे सेल किया था इस लेवल के आसपास सेल किया था 910, यानी 10 पॉइंट का मोमेंटम दिखा है और ऑप्शंस में हमें लगभग 5 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से हम और ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर हम अगर ट्रेलिंग एसएल का इस्तेमाल करें तो इस गिरावट से भी हम और ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं based on long buildup and short buildup के डेटा को यूज करते हुए। हमें वैसा डेटा लेना है जहां पे मार्केट जो नेचुरल बिहेवियर है उसके अगेंस्ट जा रहा हो। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया ये डेटा आपको फ्री में धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में मिल जाएगा और वहां पे आप फ्री में अपना डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है आपको अच्छे से क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। So that's all friends, video पसंद आया तो लाइक करके इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।